हेलो जी, नमस्ते, वेलकम है। आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ कि हम लोगों का sofa है ना, ये देखिए कैसे क्लीन कर सकते हैं हम लोग घर पर ही। क्या है कि जहाँ हम लोगों का कवर रहता है, ये देखिए जहाँ कवर है उसका कलर देखिए और जहाँ कवर नहीं है उसका कलर देखिए। तो ये कैमरे में थोड़ा आपको कम दिखेगा, लेकिन सामने से इतना sofa मेरा गंदा दिख रहा है। तो इसे हम लोग कैसे साफ़ कर सकते हैं, बिल्कुल क्लीन कर सकते हैं पूरा का पूरा आप sofa, ये देखिए जो दाग लग गए हैं ना मिट्टी के, हम लोग के पैर बैठते हैं पैर रख के तो ये दाग लग जाते हैं, तो यही मैं साफ़ करके दिखाऊंगी। बहुत इजी है और झटपट में ये काम हो जाता है। चलिए मैं शुरू करती हूँ। इसे साफ़ करने के लिए हम लोगों को लिक्विड बनाना पड़ेगा और मैं वही बनाना आपको बताऊंगी। ये देखिए बहुत ही जल्दी साफ़ हो जाएगा ये सारा का सारा हम लोगों का sofa. कैसे हम लोग हाथ से ही अपने घर में साफ़ कर सकते हैं sofa को, इसी के बारे में आज की वीडियो है। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। सबसे पहले एक बाउल ले लेंगे हम लोग, इसी में अपना लिक्विड तैयार करेंगे। अब इसमें लेना है हम लोगों को 250 ml तक पानी। पानी गुनगुना रहेगा, बहुत न गर्म रहे न ठंडा रहे, सर्दियों का दिन है ना, इसलिए हम लोग को थोड़ा दाग हटाना है तो गुनगुना रहे, इतना रहे कि आपकी उंगली जो है बर्दाश्त कर ले, इतना पानी हम लोग ले लेंगे। 250 ml अभी लिया है मैंने, कम पड़ेगा तो और बना लेंगे। आप कम ज़्यादा अपने हिसाब से पानी कर सकते हो, आपकी ज़रूरत पे है। तो पानी ले लिया है मैंने। और अभी हम लोग लेंगे इजी। आप इजी लीजिए या फिर शैम्पू ले लीजिए, कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। एक आपको लिक्विड चाहिए तो हम इजी ले लेंगे इसमें। ये देखिए बहुत ज़्यादा नहीं लेना है हम लोगों को। अगर आप पाउच ले रहे हो ना तो एक पाउच ले लीजिए। और बस मैंने इतना सा आधा ढक्कन के बराबर इसको ले लिया है। और ये जो पानी है हम लोगों का, इसमें इसको डाल देंगे। और मैं हैंड वॉश भी डालूंगी इसमें, क्योंकि sofa पे बैक्टीरिया बहुत होता है, आपको पता ही है, क्योंकि रोज़ रोज़ हम लोग उसकी सफाई कर नहीं पाते हैं। तो इसमें आप हैंड वॉश भी थोड़ा सा डाल लीजिए ताकि जितने बैक्टीरिया होंगे वो आपके मर जाएंगे sofa का। और अब इसमें इनो लिया है मैंने, आप चाहें तो baking soda डाल सकते हैं और या तो इनो, दोनों में से एक चीज़ रहेगा। तो मैंने इनो लिया है। इसको हम लोग पूरा डाल देंगे, एक पाउच पूरा। और इस लिक्विड में अब हम लोग डालेंगे या तो नमक डाल दीजिए और या तो नींबू। तो मैं नींबू ले रही हूँ, इसमें मैं आधा नींबू निचोड़ लूँगी। देखिए आप नमक भी यूज़ कर सकते हो, दोनों में से कोई भी एक चीज़ आपको यूज़ करना है।
इसे हम लोगों को मिक्स कर लेना है ताकि जो शैम्पू था हम लोगों का ना और जो हैंड वॉश वो अच्छे से मिक्स हो जाए। ये बहुत कमाल का लिक्विड तैयार होगा आपका, बहुत ही अच्छा काम करता है ये। और इसे हम लोग अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए तैयार हो गया है लिक्विड हम लोगों का। अब चलिए मैं आपको बताती हूँ कि इसे यूज़ कैसे करना है। अब हम लोगों को एक स्प्रे बॉटल चाहिए। अगर स्प्रे बॉटल नहीं है आपके पास तो वो भी मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आप बिना स्प्रे बॉटल का भी यूज़ कर सकते हो। इतना सारा लिक्विड हम लोग इसमें डाल लेंगे ताकि आसानी रहेगी हम लोगों को यूज़ करने में। और मैं ये भी आपको दिखा दूंगी कि अगर स्प्रे बॉटल नहीं है तो भी हम लोग इसे, इस लिक्विड को कैसे sofa पे यूज़ करेंगे। ये देखिए, ये हम लोगों का लिक्विड है। अब इसके कैप को हम लोग बंद कर लेंगे। चलिए sofa साफ करते हैं। देखिए, सबसे पहले जो पार्ट हम लोगों का गंदा है ना, वहाँ पे इसे स्प्रे कर देना है। सबसे पहले हम लोग उसी को साफ़ करेंगे, फिर बाकी बाद में करेंगे। तो जहाँ जहाँ ज़्यादा गंदगी है उस पे हम लोग इसको हल्का हल्का स्प्रे कर देंगे किनारे किनारे, क्योंकि किनारे ही ज़्यादा गंदा होता है, पैर लगता है। और बहुत ही अच्छा तरीका मैं आपको बताने वाली हूँ, आप देखिएगा कि कैसे आपका sofa बिल्कुल साफ़ हो जाएगा। अब हम लोगों को चाहिए एक लोटा। ये देखिए, लोटा है तो बहुत ही अच्छा काम करेगा। और बस एक सफ़ेद रुमाल, सफ़ेद रुमाल मैं इसलिए, आप कोई भी कलर का कपड़ा ले सकते हो, लेकिन मैं सफ़ेद इसलिए ले रही हूँ ताकि आपको मैं अच्छे से दिखा सकूँ कि कैसे ये गंदगी हम लोगों का खींचता है। तो इसी पे हम लोगों को ये कपड़ा अच्छे से बांध लेना है इस तरीके से। ये देखिए, इसको अच्छे से हम लोगों को नॉट लगा लेना है और टाइट करके बांध लेना है। ये, ये देखिए, इस तरीके से अपना लोटा हम लोगों को तैयार कर लेना है। बहुत ही अच्छा काम करेगा। चलिए शुरू करते हैं। और अब जहां हम लोगों ने स्प्रे किया है ना, इसी लोटे से ये देखिए इस तरीके से उल्टा कीजिए और इसको आप ऐसे दबा करके इस तरीके से इसे घुमाते जाइए। पूरी की पूरी गंदगी आप देखोगे कपड़े में आ गई है और sofa आपका कितना क्लीन हो गया है। ये देखिए, ऐसे ही ऐसे ही आपको करते जाना है। जहाँ आपने स्प्रे किया है वहीं पर अच्छे से दबा के।
ऐसे घुमाएंगे और प्रेस करते जाएंगे तो आपकी सारी गंदगी इसी कपड़े पे आ जाएगी। अभी मैं आपको दिखाती हूँ कि कैसे आएगा ये। ये देखिए, ये देख रहे हैं आप, ये देखिए कैसे ये कालापन, ये देख रहे हैं ना, ये ऐसे ही सारा कालापन आपका खींच लेगा। आप सिंपल कपड़े से भी कर सकते हो, लेकिन ऐसे करेंगे तो बहुत अच्छे से होता है। ये देखिए आप किनारा, इसका किनारा मैंने साफ़ कर लिया है और इसका अभी नहीं किया है। ये भी ऐसे ही था, लेकिन अब देखिए ये कलर और ये कलर बिल्कुल मैच कर रहा है हम लोगों का। ये देखिए कितना साफ़ हो गया। अब अपने आप थोड़ी देर में ये सूख जाएगा। बहुत ज़्यादा तो हम लोगों ने इसमें पानी डाला नहीं है। और अब देखिए बिल्कुल इक्वल हो दिख रहा है आपको, ये देख रहे हैं, ये देख लीजिए। और आपको अंतर मैं दिखा रही हूँ, ये कॉर्नर से साफ पता चल रहा है। इसको मैंने अभी साफ नहीं किया है और ये किनारा मैंने साफ कर लिया है। तो देखिए कितना साफ हो गया है, खुद देख लीजिए कितना अच्छा साफ हो गया है sofa हम लोगों का। अब मैं दिखाती हूँ आपको कि अगर आपके पास स्प्रे बॉटल नहीं है तो आप कैसे अपने सोफ़े को साफ़ करेंगे। तो कटोरे में जो लिक्विड हम लोगों ने बनाया है, किसी भी बर्तन में उसे निकाल लीजिए और जो अपना कपड़ा है ना, जैसे ये देखिए ये कपड़ा है मेरा, इसको अच्छे से निचोड़ लीजिए, बिल्कुल सूखा अच्छे से इसको निचोड़ के। और देखिए जहाँ गंदा है sofa उसको ऐसे साफ करते जाइए। आप देखोगे कि सारी की सारी गंदगी, ये देखिए सारी की सारी गंदगी आपके रुमाल में आ जाएगा। स्प्रे करने से क्या है ना कि बहुत ज़्यादा पानी हम लोगों के उसके सोफ़े में नहीं जाता है, लेकिन अगर स्प्रे बॉटल नहीं है तो घबराइए नहीं, सिर्फ हाथ से ही ऐसे हैंकी को अच्छे से करके आप अपना sofa चमका सकते हैं। और बस, अगर स्प्रे बॉटल है तब तो कोई बात ही नहीं है। ये देखिए कैसे गंदगी हम लोगों के रुमाल में आ गया है, ये काला काला देखिए ऐसे ही। अभी मैं आपको ये भी किनारा, ये जो है ना, अभी मैं साफ़ करके दिखाती हूँ, बिल्कुल क्लीन हो जाएगा ये।
ये देखिए, पहले कैसा था ये कॉर्नर, अब देखिए, देख रहे हैं कितना साफ हो गया sofa हम लोगों का। और इसी तरीके से हम लोग सबको कर लेंगे सारे, बहुत ही क्लीन हो जाएगा। देखिए, और ये देखिए कपड़ा हम लोगों का कितना काला हो गया है, देख रहे हैं। देखिए, तो ये आइडिया आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताइएगा आप। इसी तरीके से हम लोग अपने सोफ़े का हर कोना ऐसे ही साफ़ कर लेंगे। कोई अगर दाग धब्बा भी लगा है आपका वो भी साफ़ हो जाएगा। ये देख लीजिए आप खुद कितना अच्छा साफ़ हो गया है सारा का सारा किनारे सोफ़े का। तो ये आइडिया आपको कैसा लगा मुझे बताइएगा। हम लोग फिर मिलेंगे। Thank you so much.